नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो तुला राशि वालों, आने वाले अगले 10 दिन यानी 15 फरवरी से लेकर के 25 फरवरी का समय आपकी ज़िंदगी में काफ़ी परिवर्तन आने वाला है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति साथ ही साथ ग्रहों के राजा सूर्य अपना राशि परिवर्तन हाल ही में कर चुके हैं। पैसा तो आपके पास अवश्य आएगा, लेकिन यही पैसा आपके हंसने और रोने की वजह भी बन सकता है। आज की वीडियो में आपको काफ़ी गंभीर जानकारी, संपूर्ण ज्ञान हम प्रदान करेंगे। अनुरोध आपसे है, थोड़ा सा समय हमें दीजिए और आज की वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखिए। लेकिन सबसे पहले यहाँ पर जितने भी महाकाल के सच्चे भक्त हैं वो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री महाकाल सच्चे मन से अगर लिखेंगे तो आपके भी सारे बिगड़े काम अवश्य बनेंगे। देखिए, आने वाले अगले दस दिनों में पैसा कहाँ कहाँ से आ सकता है, ज़रा वो ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला पैसा आ सकता है, मान लीजिए आपने कहीं लोन के लिए सिफारिश लगा रखी थी, कहीं से भी आप लोन किसी तरह का लेने वाले थे तो वो लोन अब मंजूरी उसे मिलने वाली है। दूसरा जो क्षेत्र बन रहा है वो है उधारी का क्षेत्र। आपने काफ़ी लोगों को काफ़ी पैसा उधार दे रखा है, आपने व्यवहार के नाते दिया था लेकिन वो चुकाने का नाम नहीं ले रहे थे। आपने दस प्रयास भी कर लिए लेकिन ऐसा लग रहा था मानो वो पैसा नहीं आएगा, लेकिन अब इन दस दिनों में उन पैसों के आने की उम्मीदें बहुत सारी हैं। तीसरा जो क्षेत्र है दोस्तों है वो है व्यापार का क्षेत्र। व्यापार वैसे काफ़ी समय से मंदा चल रहा है, लेकिन अभी एक तेज़ी आएगी और एक बड़ा बड़ा ऑर्डर आपको मिल सकता है जो कि मुनाफे के द्वार खोल देगा। और चौथा जो संभावना आपके लिए बन रही है दोस्तों वो है पैतृक संपत्ति से। पैतृक संपत्ति यानी पूर्वजों की संपत्ति से आपको पैसा मिल सकता है, जिन भी लोगों का फंसा हुआ था कोर्ट कचहरी अदालत के मसलों में, तो पैसा आने की संभावनाएं इन दस दिनों में बहुत ज़्यादा है। लेकिन संभावना वहाँ पर थोड़ी गड़बड़ा रही है जहाँ पर यह पैसा आपके सुख और दुख का कारण बन जाता है। इंसान के पास पैसा होता है तो वो खुश रहने लगता है, वो सभी से बहुत बिंदास बात करता है, प्राउडली घूमता है और ऐसा लगता है मानो ये इंसान बहुत खुश है, सुखी है। लेकिन धीरे धीरे जब वो पैसा ज़रूरत की चीज़ों पर खर्च होता है, समाप्त होता है और हमारे पास नहीं होता, तो यही खुशी दुख में बदल जाती है। यानी पैसा ही हमको हंसाता है और पैसा ही हमें रुलाता है। पैसा जब हाथ में हो तो इंसान अकड़ कर चलता है, लेकिन पैसा उसके हाथ से फिसल जाए तो उसकी उदासी और उसका डिप्रेशन शुरू हो जाता है। तो हमारा आपसे विनम्र अनुरोध है दोस्तों कि पैसों को अपने सुख और दुख का कारण मत बनाओ, क्योंकि पैसा तो हाथ का मैल है, आज है कल नहीं होगा और आज नहीं है तो कल होगा। आप अपने जीवन को सुखी बनाओ, संतोषमय बनाओ, यह सोचकर कि आपको भगवान ने ऐसी और भी चीज़ें दी है जो अन्य लोगों का सपना है। ये जो चीज़ें आपके पास है, चाहे वो माता-पिता का भरपूर प्यार हो, सपोर्ट हो, भाई बहन हो या फिर रिश्तेदार अच्छे आपके हो या घर परिवार आपका अच्छा हो, आपका जीवन साथी अच्छा हो, ससुराल वाले अच्छे हो, ये सब सोच करके अपने आप को जीवन को आपको सुखी बनाना है। पैसा आया गया वो तो चलता रहेगा, उससे आप दुखी क्यों होते हैं? इतना आप ध्यान रखें कि अगर पैसों से आप खुश या दुखी होना शुरू कर देंगे तो आपकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा अप और डाउन चलने लगेगी, क्योंकि हमेशा हमारे हाथ में बहुत सारा पैसा नहीं होता, पैसा तो आता जाता रहता है। ये बात अपने कान में डाल लीजिए। आने वाले अगले दस दिनों में व्यापारिक स्थितियाँ ठीक ठाक है, ऑर्डर मिलने की संभावना है, लेकिन आपको अपने नौकरों से सावधान रहना होगा। कई बार दोस्तों कहते हैं ना, घर का बेधी लंका ढा देता है। वैसे ही आपके कुछ नौकर है जिस पर आप बहुत जान से भी ज़्यादा भरोसा कर रहे हैं और आप उनके भरोसे पूरा गल्ला छोड़ रहे हैं। ऐसे नौकर के मन में अब लालच जागने वाला है, आपको उन्हें नौकरी से बर्खास्त नहीं करना है, आपको बस थोड़ा अपने व्यापार पर खुद भी ध्यान रखना है और किसी पर बहुत ज़्यादा आश्रित नहीं होना है कि वो व्यक्ति सब संभाल लेगा। जब शुरुआत आपने की है तो अंत भी या यूँ कहे तो संचालन भी आप ही को करना होगा। आने वाले अगले दस दिनों में कोर्ट कचहरी के मसलों से निजात मिलने वाली है। हमारा सभी लोगों से विनम्र अनुरोध है कि अगर कोई मामला बैठ करके सुलझ सकता है तो उसे कोर्ट कचहरी तक ले जाने की कोई मंशा आपको मन में नहीं रखनी चाहिए, वरना ये चीज़ें आपके जीवन में बहुत ज़्यादा दिक्कतें दे सकती है और ये आपकी चप्पलें घिसवा सकती है, रात दिन का चैन समाप्त करवा सकती है और आपको भी महसूस बाद में होगा कि मैंने ये बहुत बड़ी गलती करी, मुझे यही बैठ करके शांति के साथ सॉल्यूशन निकलवा लेना था। तो ये गलती दोस्तों आप भी ना करें, हमारा आपसे विनम्र अनुरोध बस इतना ही है। साथ ही साथ आने वाले अगले दस दिनों में विद्यार्थियों के लिए समय बड़ा अच्छा निकल कर के आ रहा है। ख़ास तौर पर वो विद्यार्थी जो डरे हुए थे, जिन्हें लग रहा था कि वो कुछ नहीं कर पाएंगे, जिन्हें लग रहा था कि परिणाम उनके अनुसार नहीं आ पाएंगे, ऐसे विद्यार्थी भी अब बहुत अच्छा रिजल्ट लेकर के आने वाले हैं। क्या इसके पीछे का कारण आपको पता है? कारण है दोस्तों देवगुरु बृहस्पति का साथ। कहते हैं भाग्य के कारक गुरु ग्रह जब आपकी कुंडली में मजबूत स्थिति में होते हैं तो आपकी ग्रह दशा वैसे ही सही हो जाती है, भाग्य आपका यूं ही साथ देने लगता है। तो बस वही काम अब आपका बनने वाला है। हाल ही में गुरु ने जो राशि परिवर्तन किया है वो आपके लिए काफ़ी शुभ साबित होने वाला है और आपकी राशि के जातकों को पढ़ाई लिखाई के मामले में बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाला है। काफ़ी समय से देखा जा रहा था कि कमज़ोर विषय बहुत ज़्यादा दिक्कत दे रहे थे, तो अब जो आपकी बौद्धिक और तार्किक क्षमता है उसका विकास बहुत शानदार देखने को मिलेगा और उसके तहत आपके बहुत सारे काम घर बैठे ही बन जाएंगे। आपको चिंता करने की ज़रा भी ज़रूरत नहीं है। आने वाले अगले दस दिनों के अंदर वैवाहिक स्थितियाँ थोड़ी सी अनबन की ओर नज़र आ रही है। आपका जीवन साथी आपके सुख दुख में हमेशा आपके साथ खड़ा रहता है, लेकिन जब भी आप गुस्सा होते हैं, ऑफिस का कोई चिड़चिड़ापन होता है, ऑफिस का कोई गुस्सा होता है, व्यापार की कोई दिक्कत होती है, तो घर आकर के आप सारा गुस्सा अपने जीवन साथी पर निकाल देते हैं। आप ये भूल जाते हैं कि सुबह से शाम वो भी काम करते हैं और आपका इंतज़ार करते हैं। तो इतना आप ध्यान रखें कि आपको बिल्कुल भी हक नहीं है कि आप किसी और पर बेवजह गुस्सा करें। तो अपनी इन आदतों पर ज़रा कंट्रोल करिए, क्योंकि जब भी आपका कोई काम नहीं बनता आप सबसे पहले अपने घर वालों पर ही गुस्सा निकालते हैं। तो ये चीज़ें काफ़ी गलत है और ये चीज़ें जीवन में पारिवारिक माहौल को ख़राब करती है। अब दोस्तों, हमने आपको बताया था चार जगहों से पैसा तो आने वाला है, पैसा आने की संभावनाएं पूर्ण पूर्ण है, लेकिन व्यय आपको बहुत सोच समझ कर करना है, क्योंकि ये पैसा हाथ से चला गया तो आप बहुत ज़्यादा चिंता का शिकार हो जाएंगे। आपको थोड़ा-थोड़ा पैसा ही खर्च करना है, ज़रूरत की चीज़ों पर तो खर्च करना ही है, लेकिन जो आपकी शौक़ की चीज़ें हैं उन्हें भी धीरे-धीरे खरीदना है। एकदम से सारे शौक़ पूरे कर लेंगे तो लोगों की भी हाई लग जाएगी और आपका पैसा भी ख़त्म हो जाएगा। इतना आप ध्यान रखिएगा। लोग आपको भड़काने आएंगे, लोग आपसे जलेंगे, लोग आपसे ईर्ष्या करेंगे, लेकिन जब हम रास्ते से गुजर रहे होते हैं और कचरों का ढेर सामने आ जाता है तो हम क्या वहाँ पर रुकते हैं? हम मुंह पर कपड़ा लगाते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। ऐसे ही कचरे रूपी कई लोग आपके रास्ते में आएंगे जो आपके रास्ते में ठोकर बनने का काम करेंगे, आपको रोकेंगे, ताने मारेंगे और किसी भी तरह से आपकी राह बदलने की कोशिश करेंगे। लेकिन उस समय आपको भी इन्हें कचरा समझना है और अपने मुंह पर शिव शिव नाम रूपी कपड़ा रखना है और आगे बढ़ जाना है। इनका यही एक तरीका है, इन्हें इग्नोर करना, वरना इनकी बातों में अगर आप आ गए तो अच्छे भले लक्ष्य से आप राह भटक जाएंगे, इतना ध्यान रखिएगा। बेरोजगारी का आलम काफ़ी दिनों से छाया हुआ था, क्योंकि भारत में बेरोजगारी की बहुत समस्या है। और अगर आप भी पैसा कमाना चाहते हैं तो आपको देवगुरु बृहस्पति के मंत्रों का जाप अवश्य करना है। और वो मंत्र है दोस्तों, ओम ब्रह्म बृहस्पति नमः या फिर ओम गुम गुरुवे नमः। इससे भाग्य में वृद्धि होगी और आपको रिजल्ट मिलेंगे, एक अच्छा परिणाम आपको मिलेगा, नौकरी पेशा लोगों को अच्छी आय मिलेगी और प्रमोशन की भी संभावनाएं इस उपाय से बन रही है। लेकिन मान लीजिए आपके जीवन में धन की कमी है, आपने बहुत प्रयास किया कि पैसा आए लेकिन पैसा आ नहीं रहा, लाख कोशिश कर ली लेकिन आपका काम हो नहीं रहा, तो आपको एक खोपरा लेना है। जी हाँ दोस्तों, नारियल के अंदर से जो पूरा खोपरा निकलता है साबुत, वो खोपरा आपको लेना है, उसे बीच में से काटना है, दो भाग कर लेने हैं। अब उसके अंदर आपको शक्कर का बूरा या कुछ भी मीठा पदार्थ डाल करके उसे पुनः पैक कर देना है। यानी जो आपने काटा था उसे पुनः गोल पैक कर दीजिए और उसे ऐसी जगह पर गाड़िए जहाँ पर कीट हो, यानी पीपल के पेड़ के आसपास कच्ची ज़मीन में उसे गाड़ दीजिए। अब ज़मीन के अंदर जैसे छोटे छोटे कीट पतंग उसे खाना शुरू करेंगे, वैसे वैसे इधर आपकी ज़िंदगी के दुख कष्ट होना, नष्ट होना शुरू हो जाएंगे। ये उपाय जो हमने आपको बताया ये धन संपत्ति प्राप्त करने के लिए था, लेकिन अब अगला जो उपाय आपको बता रहे हैं वो रहेगा व्यापार में उन्नति के लिए। अगर आपके व्यापार में बहुत ज़्यादा घाटा हो रहा है, बहुत कोशिश आपने कर ली लेकिन आपका काम नहीं बन रहा, तो आपको 108 श्वेतार्क के पुष्प, यानी कि आंकड़े के आक के जो पुष्प होते हैं 108 की संख्या में भोले बाबा पर चढ़ाने हैं और आपसे बाबा से प्रार्थना करनी है। मंत्र रहेगा ओम नमः शिवाय। जाप करते करते पुष्प चढ़ाइए और भोले बाबा भी आपके ज़रूर सुनेंगे, आपका काम ज़रूर होगा। तो तुला राशि वालों, आज की वीडियो में हमने बात की आने वाले अगले 10 दिनों के बारे में। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक आप ज़रूर करें, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।